Friends, मेरे एक सब्सक्राइबर हैं और आपने कमेंट बॉक्स में पूछा कि Fed up with क्या है और spoken English में हम Fed up with का कैसे यूज करें। तो आइए फ्रेंड्स, इस कंसेप्ट को समझें। बहुत इंपॉर्टेंट लेसन है, हमें अपने डेली लाइफ में इस टॉपिक का यूज करना ही होता है। तो आइए फ्रेंड्स देखें कि Fed up with क्या है। और फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं आपको एक खास बात बताऊंगा जिसे बहुत सारे लोग कर रहे हैं और जो सरासर गलत है। तो आइए फ्रेंड्स, सबसे पहले देखें कि Fed up with क्या है। To bore with something or someone, किसी चीज से या किसी इंसान से तंग आ जाना या उस चीज से ऊब जाना। जैसे अक्सर हमें अपने लाइफ में कहना होता है फ्रेंड्स कि मैं खराब नेटवर्क से ऊब गया हूँ या मैं खराब नेटवर्क से तंग आ गया हूँ, तो आप कहेंगे I am fed up with weak network. Friends, इस तरह के सेंटेंसेस को बोलने के लिए सबसे पहले आप सब्जेक्ट लिखेंगे, उसके बाद इजारम के साथ Fed up with, फिर उसके बाद जिरंड या कोई नाउन लिखेंगे। जैसे अगर कहनी हो फ्रेंड्स, मैं अपने बैक टीथ से तंग आ गया हूं, तो आप कहेंगे I am fed up with my back teeth. Friends, अगर आपको कहना हो मैं आपके सवालों से तंग आ गया हूं, तो आप कहेंगे I am fed up with your questions. Friends, अक्सर हमें अपने डेली लाइफ में कहना होता है मैं ट्रैफिक से तंग आ गया हूं, क्योंकि कहीं ना कहीं हम अक्सर ट्रैफिक में फंस ही जाते हैं। I am fed up with traffic jams. Friends, अगर आपको कहना हो मैं उसके इंतजार से तंग आ गया हूं या मैं उसके इंतजार से ऊब गया हूं, तो आप कहेंगे I am fed up with her waiting. Friends, अगर आपको कहना हो मैं इस टीवी से तंग आ गया हूं, तो आप कहेंगे I am fed up with this TV. तो फ्रेंड्स, जब कभी भी आपको अपने लाइफ में कहना हो कि आप किसी नाउन से तंग आ गए हैं, बोर हो गए हैं, ऊब गए हैं, तो आप subject is plus fed up with का यूज करेंगे। आइए फ्रेंड्स, अब वो खास बात जानें जिसे आपको जानना बेहद जरूरी है। फ्रेंड्स, बहुत सारे लोग Fed up with के जगह फेड अप ऑफ का यूज करते हैं, यानी विद के जगह ऑफ का यूज करते हैं, जबकि ऐसा करना सरासर गलत है। कहने का मतलब है फ्रेंड्स, इनफॉर्मल ब्रिटिश इंग्लिश में Fed up with के जगह पर फेड अप ऑफ का यूज किया जा रहा है। अगर हम ग्रामेटिकली देखें तो ऐसा करना सरासर गलत है। क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसा कर रहे हैं तो हो सकता है कि आपको ऐसे सेंटेंसेस सुनने को मिले, जैसे I am fed up of learning English, I am fed up of your complaining, I am fed up of taking medicine. तो फ्रेंड्स, मैं आपसे कहूंगा इस तरह के सेंटेंसेस जहां आप कहना चाहते हैं कि आप किसी नाउन से ऊब गए हैं, आप Fed up with का यूज करें, न कि फेड अप ऑफ का। उम्मीद करता हूं फ्रेंड्स कि आपको यह टॉपिक बहुत शानदार तरीके से समझ में आया होगा। फ्रेंड्स, वाकई अगर आपको यह टॉपिक समझ में आया तो फिर आप मेरे एक क्वेश्चन का आंसर दें। अगर लिखा हो I am fed up with hot sunshine, तो क्या आप मुझे बता सकते हैं कि इस सेंटेंस का क्या मीनिंग हुआ? आंसर जरूर दीजिएगा, मैं आपके आंसर का वेट करूंगा। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में एक नए लेसन के साथ। तब तक के लिए बाय।